दोस्तों, tata motors ने उतार चढ़ाव के ऐसे ऐसे दौर देखे हैं जितने तो किसी फ़िल्मों की कहानियों में भी नहीं होते। भले आज tata motors देश की तीसरी सबसे बड़ी कार कंपनी है, लेकिन एक दौर ऐसा भी था जब लोगों का भरोसा tata motors से उठ गया था। बीसवीं सदी के अंत में tata motors मुश्किल दौर से गुजर रही थी। भारतीय कार बाज़ार में मारुति सुजुकी की धाक थी और टाटा को अपनी पुरानी मॉडलों पर निर्भर रहना पड़ रहा था। दोस्तों, कभी ट्रेन के इंजन बनाने वाली टाटा कंपनी आज कार बनाने में दुनिया की टॉप कंपनियों में से एक है। दोस्तों, वहीं उन्नीस 1990 के दशक में भारतीय कार बाज़ार में मारुति सुजुकी का ज़बरदस्त दबदबा था और tata motors काफ़ी पिछड़ गई थी। इसके बाद Ratan Tata ने भारतीय ग्राहकों के सामने ऐसी कार पेश की जो न सिर्फ़ लोगों के लिए बेहतर विकल्प थी, बल्कि इसने tata motors को इंडियन ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में फिर से जीवित कर दिया था। दोस्तों, टाटा को पता था कि उन्हें टिकने और सफल होने के लिए कुछ नया और रोमांचक लाना होगा। इसके बाद साल उन्नीस सौ अठानवे में Ratan Tata की कंपनी tata motors ने इंडिका लॉन्च करके भारतीय कार बाज़ार में क्रांति ला दी। टाटा इंडिका एक ऐतिहासिक कार थी जिसने भारतीय कार बाज़ार को बदल दिया। इसने tata motors को एक स्ट्रगल कंपनी से एक प्रमुख खिलाड़ी में बदलने में मदद की और इसने भारत में हैचबैक क्रांति की शुरुआत की। दोस्तों, वैसे tata motors की शुरुआत आज़ादी से पहले 1945 में लोकोमोटिव मैन्युफैक्चरर के तौर पर हुई थी। उस समय कंपनी ट्रेन का इंजन बनाती थी। जिस समय कंपनी शुरू हुई थी, उस दौरान द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। उस युद्ध में टाटा ने भारतीय सेना को एक टैंक दिया था। उस टैंक को टाटा नगर टैंक नाम दिया गया। इस टैंक ने दुश्मनों के छक्के छुड़ा दिए थे। दोस्तों, कुछ समय बाद कंपनी ने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में कदम रखा और मर्सिडीज बेंज के साथ पार्टनरशिप की। साल उन्नीस सौ चौवन में कंपनी ने कॉमर्शियल व्हीकल लॉन्च किए। हालाँकि मर्सिडीज बेंज के साथ कंपनी का समझौता 1969 में खत्म हो गया। इसके बाद कंपनी ने उन्नीस सौ इक्यानवे में पैसेंजर व्हीकल में कदम रखा। कंपनी ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली कार लॉन्च की। इसका नाम टाटा सिएरा था। इसे टाटा की पहली एसयूवी कार भी कहा जाता है। यह पूरी तरह से देसी कार थी। दोस्तों, टाटा सिएरा के बाद कंपनी ने टाटा एस्टेर और टाटा सुमो नाम से कार मार्केट में उतारी। इनमें टाटा सुमो को ज़बरदस्त कामयाबी मिली, लेकिन सबसे ज़्यादा कामयाबी मिली टाटा इंडिका से। यह टाटा की पहली फैमिली कार थी। इसे उन्नीस सौ अठानवे में लॉन्च किया गया था। यह कार देखते ही देखते देश भर में छा गई। इसके आकर्षक डिज़ाइन के कारण यह लोगों को काफ़ी पसंद आई। इस कार ने मारुति को टक्कर देना शुरू कर दिया था। इस कार की लोकप्रियता का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इस कार के लॉन्च होने के एक हफ़्ते के अंदर ही एक दशमलव एक पाँच लाख कारों का ऑर्डर आ गया था। मात्र दो साल में ही यह अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बिकने वाली कार बन गई। टाटा इंडिका एक अत्याधुनिक हैचबैक थी, जो उस समय भारत में उपलब्ध किसी भी कार से अलग थी। इसमें स्टाइलिश डिज़ाइन, कंफर्टेबल इंटीरियर और पावरफुल इंजन था। यह भारतीय उपभोक्ताओं के बीच तुरंत पॉपुलर हो गई। इंडिका को इटालियन डिज़ाइन हाउस आईडीडी द्वारा डिज़ाइन किया गया था। यह भारत की पहली कार थी, जिसमें पावर विंडो, सेंटर लॉकिंग और एयर कंडीशनिंग जैसी सुविधाएँ थी।
कंपनी ने साल 2008 में इसे बनाना बंद कर दिया। हालांकि इस दौरान सेकेंडरी जनरेशन की कार इंडिका विस्टा के नाम से लॉन्च की गई, लेकिन इंडिका का उत्पादन साल 2015 में बंद कर दिया गया। दोस्तों, इसी दौरान tata motors ने उस समय की सबसे powerful SUV tata safari launch की। यह आइकॉनिक एसयूवी थी और इसके बाद tata motors ने साल 2009 में दुनिया की सबसे सस्ती कार मार्केट में उतारी। इस कार का नाम दिया टाटा नैनो। उस समय कार की शुरुआती कीमत मात्र एक लाख रुपए थी। इसे गरीबों की कार कहा गया। इस कार को मार्केट में लाने का उद्देश्य उस वर्ग को फोकस करना था जो बाइक तो खरीद सकता है, लेकिन उस समय मार्केट में मौजूद कारों को नहीं खरीद सकता था। हालांकि इस कार के सड़क पर उतरने के बाद इसमें सुरक्षा से संबंधित कई खामियां सामने आई, जिसके कारण यह लोकप्रिय नहीं बन पाई। दोस्तों, साल 2018 में टाटा ग्रुप के तत्कालीन चेयरमैन साइरस मिस्त्री ने इसे एक फेलियर प्रोजेक्ट बताकर मई 2018 में इसका प्रोडक्शन बंद कर दिया। दोस्तों, हैचबैक, सेडान और एसयूवी कारों को लॉन्च करने के बाद कंपनी ने इलेक्ट्रिक कारों में कदम रख दिया और साल 2020 में पहली EV car tata nexon launch कर दी। साल 2020 में यह भारत में बेस्ट सेलिंग कार बन गई। इसके बाद कंपनी कई ईवी कार लॉन्च कर चुकी है। वहीं tata motors कारों के साथ बस, ट्रक और दूसरे वाहन भी बनाती है। कंपनी सेना के लिए भी गाड़ियां बनाती हैं। tata motors का प्रदर्शन लगातार सुधर रहा है। अब कंपनी को फायदा भी हो रहा है। दोस्तों, साल 2024 में खत्म हुए फाइनेंशियल ईयर में कंपनी कर्ज से मुक्त हो गई है। साल 2021 में कंपनी पर 15,500 करोड़ रुपए का कर्ज था। इसके बाद कर्ज में कमी आती गई। साल 2022 में यह कर्ज घटकर 10,300 करोड़ रुपए रह गया। इसके ठीक अगले साल यानी 2023 में कर्ज 6,200 करोड़ रुपए रह गया। इसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में यह कंपनी पूरी तरह कर्ज मुक्त हो गई। अब कंपनी प्रॉफिट में है। वहीं फाइनेंशियल ईयर 2024 में कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर तैंतालीस हजार आठ सौ करोड़ रुपए हो गया है। तो दोस्तों, ये सफर रहा था tata motors का। तो आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।